आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं कुछ बेहतरीन laptops और यहां पर हमने जो budget की स्टार्टिंग की है वह है 19,000 रुपये से। तो आज की आप इस वीडियो में बने रहें हमारे साथ, क्योंकि यहां पर मैं आपको कुछ बेहतरीन laptops बताने वाला हूं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं तो आप शुरू से लेकर लास्ट तक हमारी इस वीडियो को ज़रूर देखें। मेरा नाम है शुभम अग्रवाल और आप देख रहे हैं cyber Baba YouTube channel. Okay guys, तो इस लिस्ट में जो हमारा सबसे फर्स्ट laptop है वह है लाइफ डिजिटल की तरफ से। इनकी जेड सीरीज़ है जो कि इन्होंने रिसेंटली अभी लॉन्च की है। कोर i3 laptop है, 5th generation, 4 GB RAM, 1 TB hard disk और यहाँ पर ये आपको डॉस के साथ देखने मिल जाता है। 15.6 इंचेस का डिस्प्ले है और जो कीमत है वह बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग है। यह laptop आपको मिल जाता है सिर्फ और सिर्फ 19,990 रुपये में। हालांकि ब्रांड थोड़ा सा new है, क्योंकि इससे पहले हो सकता है कि आपने इस ब्रांड का नाम भी ना सुना हो। दुबई का एक्चुअल में ब्रांड है, मैंने इस पर रिसर्च भी की थी और india में इसके बहुत सारे सर्विस सेंटर भी हैं। तो इस budget सेगमेंट में तो एक बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस देगा आपको, क्योंकि 19,000 के budget में आपको i3 मिल रहा है। हालांकि जनरेशन थोड़ी सी पुरानी है, इस चीज़ को मैं एग्री करता हूँ। यहाँ पर आपको 5th generation मिल जाती है, बट अगर आपका नॉर्मली ऑफिस वर्क है, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट पर आपको काम करना है तो एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। सेकेंड laptop की अगर हम बात करें, कंपनी का अगर आपको कोई भी इशू हो रहा है तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट किया है HP का। बात करें अगर हम मॉडल नंबर की तो 14Q-CY0006AU इस laptop का मॉडल नंबर है। configuration हम चेक करते हैं तो configuration में यहाँ पर आपको मिल जाता है AMD का A9 processor. यहाँ पर आपको 256 GB SSD भी देखने मिल जाती है। 3.1 गीगाहर्ट्ज़ इसकी बेस फ्रिक्वेंसी है और 3.7 गीगाहर्ट्ज़ बूस्ट फ्रिक्वेंसी है। ग्राफिक जो प्रोसेसर है वह AMD का रेडियन R5 series का प्रोसेसर है और budget में एक बहुत ही बेहतरीन है, क्योंकि यह laptop भी आपको मिल जाता है बिल्कुल सेम price पर 19,990 रुपये। फर्स्ट वाले laptop में हमको i3 मिल रहा था, यहाँ पर हमको AMD का A9 processor देखने मिल जाता है। हालांकि इस laptop में आपको डिफरेंस देखने मिलेगा डिस्प्ले पर। इस laptop का जो डिस्प्ले है वह है 14 इंचेस में, बट कैरी laptop है, आप आसानी से इसे कहीं भी ले जा सकते हैं। तो अगर आपका budget 19 या 20 हज़ार रुपये है तो इन दोनों laptop में से आप किसी भी laptop को परचेज कर सकते हैं। अगले laptop की तरह अगर हम बढ़ें तो यह हमको मिला है Lenovo की तरफ से। प्रोसेसर यहाँ पर है Core i3 7th generation. अगर हम बात करें इस laptop के मॉडल नंबर की तो इस laptop का जो मॉडल नंबर है वह है 330-14IKB।
यह laptop आपको मिल जाता है 22,990 रुपये में। i3 processor मिल जाता है आपको 7 जनरेशन, 4 GB RAM मिल जाती है, 1 TB hard disk मिल जाती है, डॉस पे आपको मिल जाता है। ड्रॉबैक सिर्फ यह है कि 14 इंचेस पर यह laptop है, बट इसका एक अपग्रेड भी है। हालांकि वहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ 1000 रुपये का अंतर देखने मिलेगा। 22,990 रुपये में आपको यह laptop मिल जाता है। और अगर हम चेक करें इसी laptop का 15.6 इंचेस डिस्प्ले वाला laptop, तो वह मिलता है आपको 23,990 रुपये में। configuration आपको सेम मिलती है, i3 processor, second generation, 4 GB RAM, 1 TB hard disk, DOS के साथ। बट यहाँ पर आपको 15.6 इंचेस वाला डिस्प्ले देखने मिल जाता है। हालांकि configuration आपको चेक करनी होगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको सारे ही laptops की लिंक दी हुई है, तो एक बार जाएं और आप डिटेल में इसे चेक कर सकते हैं, जैसे कि कितने सेल वाली बैटरी आपको देखने मिल जाती है, DVD rider आपको मिलता है या नहीं, क्योंकि यह कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं जो कि आपको चेक करने होंगे। बढ़े अगर हम अपने नेक्स्ट laptop की तरफ, तो इसका budget है 25,990 रुपये। Asus का X series का laptop है, Core i3 7 generation, 4 GB RAM मिल जाती है आपको, 15.6 इंचेस का यहाँ पर आपको डिस्प्ले देखने मिल जाता है। अब इस laptop में जो बैटरी बैकअप है वह थोड़ा सा अच्छा मिल जाता है हमको। कंपनी ने बताया कि 6 घंटे तक का यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप देखने मिल जाता है। प्रोसेसर का जो वेरिएंट है वह है 7020U और क्लॉक स्पीड जो है इसकी वह है 2.3 गीगाहर्ट्ज़। हालांकि आज की डेट में जो laptop आ रहे हैं तो मेजर पॉइंट वहाँ पर जो चेक करने वाला है वहाँ पर चेक करना है आपको DVD rider को, क्योंकि अगर उसमें SSD नहीं है तो हमको SSD को अपग्रेड करना होगा। अगर M.2 slot भी नहीं है तो फिर DVD rider की जगह हमको SSD को लगाना होगा। तो पॉइंट यह है कि पहले आप यह चेक कर लें कि उसमें M.2 slot है या नहीं। अगर M.2 slot नहीं है तो फिर आप चेक करें कि उस laptop में DVD rider है या नहीं। बढ़ेंगे हम अपने नेक्स्ट laptop की तरफ, जो कि हमको मिला है डेल की तरफ से। डेल की इंस्पिरॉन सीरीज है 3567, प्रोसेसर यहाँ पर आपको मिलता है 7 जनरेशन में Core i3, 15.6 inches का यहाँ पर आपको फुल HD display देखने मिल जाता है। इसमें आपको 4 GB RAM मिल जाती है, 1 TB hard disk मिल जाती है, विंडोज़ 10 आपको लाइसेंस मिल जाता है ऑफिस के साथ। अगर हम थोड़ी और नज़र डालें इसकी फ्रिक्वेंसी पर तो 2.3 गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पर आपको बेस फ्रिक्वेंसी देखने मिल जाती है और इंटेल के वही आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने मिल जाते हैं। price इसका जो laptop का है वह है 26,990 रुपये। हालांकि budget में सही है, यहाँ पर आपको कंपनी भी मिल जा रही है, डेल का यहाँ पर आपको laptop मिल जाता है और 25,990 रुपये आपको पे करना होगा। तो यह laptop भी सही है इसके budget के हिसाब से। नेक्स्ट अगर हम चाहें इसको थोड़ा सा अपग्रेड करें तो यहाँ पर हमने लिया है एसर। एसर में हमने जो प्रोसेसर लिया है वह लिया है हमने Ryzen 5।
Ryzen 5 हमने इसलिए लिया है, चाहते तो हम i5 भी ले सकते थे, बट Ryzen 5 budget में भी सही है और आप इसमें बेसिक editing भी कर सकते हैं। आगे हम configuration को चेक करते हैं। तो इसकी जो configuration है, सबसे पहले अगर हम बात करें विंडोज़ की, तो विंडोज़ 10 यहाँ पर आपको लाइसेंस मिल जाता है। 4 GB RAM मिल जाती है आपको, 1 टेराबाइट आपको हार्ड डिस्क देखने मिल जाती है। 15.6 इंचेस का यहाँ पर आपको डिस्प्ले देखने मिल जाता है। अगर हम बेस फ्रिक्वेंसी की बात करें तो 2 गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पर आपको बेस फ्रिक्वेंसी देखने मिल जाती है, जो कि बूस्ट पर जाती है 3.6 गीगाहर्ट्ज़। AMD के रेडियॉन वेगा 8 ग्राफिक्स आपको देखने मिल जाते हैं। और जो इस laptop का price है वह है सिर्फ और सिर्फ 26,990 रुपये। तो budget सेगमेंट में अगर आप चाहें थोड़ा सा आप editing करना चाहते हो या फिर ग्राफिक्स से रिलेटेड कोई भी आपका काम है, तो इस laptop को भी आप एक बार चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट laptop जो हमारा इस लिस्ट में आता है वह आता है Asus का VivoBook। अब थोड़ा सा मैंने price को बढ़ाया है। इस laptop का जो price है वह है 32,990 रुपये, जिसमें आपको 3,900 रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट भी है। आगे चेक करते हैं हम इसकी configuration. तो यहाँ पर आपको 8 GB RAM मिल जाती है, Ryzen 5 यहाँ पर आपको प्रोसेसर देखने मिल जाता है, विंडोज़ 10 के साथ आपको यह laptop मिलता है और 1 TB यहाँ पर आपको हार्ड डिस्क देखने मिल जाती है। 15.6 इंचेस का यहाँ पर डिस्प्ले आपको देखने मिल जाता है। कलर भी बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश है, यहाँ पर गोल्ड मेटल आपको कलर देखने मिल जाता है। price के हिसाब से यह laptop भी सही है। 32,990 रुपये में आपको यह laptop देखने मिल जाता है और configuration बहुत ही ज़्यादा सॉलिड है। तो यह कुछ बेहतरीन laptops हैं जो कि मैंने सेलेक्ट किए थे आपके लिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको सारे ही laptops की लिंक दी हुई है, तो एक बार आप जाएं और जाकर उन्हें चेक करें क्या आपको configuration मिल रही है, आपको configuration पसंद आ रही है या नहीं। उम्मीद करता हूं हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर new हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। एक नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए #Cyber Baba.